हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजय sankhyan और आप देख रहे हैं Hpnotifications by sankhyan। दोस्तों, 10 जून 2024 को एक जो पेंशन ब्रांच है फाइनेंस डिपार्टमेंट की, उनकी तरफ से एक ऑप्शन मेमोरेंडम जारी हुआ था, जिसमें जो भी एक लेटर निकला था कि जो कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज़ हैं उनकी कॉन्ट्रैक्ट सर्विस को एज ए क्वालिफाइंग सर्विस मानने के लिए बोला गया था for the purpose of pension and pensionary benefit के लिए। तो ये पेंशनरी बेनिफिट क्या होते हैं चाहता हूँ। पेंशनरी बेनिफिट दो ही होते हैं, एक होता है पेंशन और एक होता है ग्रेच्युटी। तो ये जो क्वालिफाइंग सर्विस होगी for the purpose of pensionary benefit means qualifying service के लिए और पेंशन के लिए ये क्वालिफाइंग सर्विस मानी जाएगी। तो देखिए इसका जो है मेन जो उसमें बोला गया था कि अल्टीमेटली जब कोर्ट केस हो रहे थे और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी डायरेक्शन दे दी थी स्टेट गवर्नमेंट को कि ये जो कॉन्ट्रेक्चुअल सर्विस है इसको काउंट करने के लिए आप इंस्ट्रक्शन निकालो, तो इसके कंटिन्यूशन में इन्होंने एक लेटर निकाला है फाइनेंस डिपार्टमेंट ने। तो उसमें लिखा है कि सात जो पॉइंट नंबर है कि ये जो उनको एक ऑप्शन देनी पड़ेगी और ऑप्शन देने के बाद जो है वो अगर इसको ऑप्ट करते हैं तो उनके लिए ये जो कॉन्ट्रेक्चुअल सर्विस है वो क्वालिफाइंग सर्विस काउंट हो जाएगी for the purpose of pension and pensionary benefit के लिए।
जितने भी कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज़ हैं।
तो देखिए जो आपका क्वेश्चन एक था, मैंने हालांकि डिटेल में वीडियो बना दी थी कि क्या क्या इसमें पॉइंट में बताया गया है। जो मेन आपकी क्वेरी है मैं उसके आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए इसमें लिखा गया है कि जो इसका सात का जो क्लॉज नंबर वन है या पॉइंट लिखा गया है कि इनिशियल अपॉइंटमेंट या selection of the government servant on contract service was made by the appropriate recruiting agency, that is the Himachal Pradesh Public Service Commission और the Himachal Pradesh Subordinate Selection Board और through contract policy prevailed in the department duly approved by the government. तो आपका क्वेश्चन ये था कि क्या जो पब्लिक सर्विस कमीशन से अपॉइंटमेंट हुई है और या जो सबॉर्डिनेट सिलेक्शन बोर्ड से कमीशन अपॉइंटमेंट होने के बाद कॉन्ट्रैक्ट में गए, क्या ये जो ऑप्शन है सिर्फ वही कर्मचारी दे पाएंगे? तो देखिए मैं इसको क्लियर करने वाला हूँ कि देखिए जो पब्लिक सर्विस कमीशन से एग्जाम कंडक्ट हुआ या सबॉर्डिनेट सिलेक्शन से एग्जाम कंडक्ट हुआ वो तो इस ऑप्शन के लिए एप्लीकेबल है ही, बट अगर मान लीजिए जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ जो कॉन्ट्रैक्ट की, जो स्टेट गवर्नमेंट की कॉन्ट्रैक्ट की पॉलिसी है, उस कॉन्ट्रैक्ट पॉलिसी में आने के बाद उनका स्टेट गवर्नमेंट के साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, तो वो भी इस, ये जो ऑप्शन मेमोरेंडम है 10 जून वाला, इसके तहत ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हैं। नंबर दो, इसमें एक दूसरा क्वेश्चन आ रहा था कि क्या ये जो batchwise अपॉइंटमेंट हुई है, क्योंकि ना तो पब्लिक सर्विस कमीशन से हुई ना वो सबॉर्डिनेट सिलेक्शन बोर्ड से हुई, तो क्या ये जो batchwise अपॉइंटमेंट हुई है और कॉन्ट्रैक्ट में गवर्नमेंट एम्प्लॉइज गए हैं, क्या उनके लिए भी ऑप्शन मेमोरेंडम एप्लीकेबल होगा? तो हाँ देखिए ये जो जितने भी आरएनपी रूल बने हैं किसी पोस्ट में अपॉइंटमेंट होती है उसमें रहता है 50% डायरेक्ट होती है, 50% batchwise होती है, मोड ऑफ रिक्रूटमेंट अल्टीमेटली वही है। तो अगर आपकी अपॉइंटमेंट batchwise हुई है तो और आप कॉन्ट्रैक्ट सर्विस में आए हैं तो वो आपकी, क्योंकि वो अब इसमें आ रहा है रूल नंबर वन में कि आप कि आपकी जो सिलेक्शन हुई है through contract policy prevail prevalent in the department duly approve by the government तो यहाँ ये जो आपका सात का जो पॉइंट नंबर वन का जो लास्ट इसमें बताया गया है उसके इस प्रीव्यू में आप आ रहे हैं और मीन्स ये जो batchwise वाले हैं they are also eligible for to count their service as a qualifying service for the pension benefit. तो अब उसके बाद एक और आ रहा है कि जैसे पैरा टीचर थे या जो कुछ और कैटेगरी के एम्प्लॉयज़ थे, तो देखिए मैं बताना चाहूँगा जो आप पैरा टीचर थे या जो कोई और पैट वाले थे, तो जब तक आप पैट वगैरह में थे या पैरा थे तब तक तो वो पीरियड काउंट नहीं होगा, पर जब आप कॉन्ट्रैक्ट सर्विस में आ गए, जब आपका कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया, तो जो कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के बाद वो आपने जितना भी कॉन्ट्रैक्ट पीरियड काउंट किया है वो सारे के सारा जो है वो आपका क्वालिफाइंग सर्विस हो जाएगा अगर आप इसके लिए ऑप्शन एक्सरसाइज करते हैं। अगली बात आ रही है कि ऑप्शन कितने दिन के अंदर देनी, तो देखिए ये ये लेटर आया है दस जून को, तो मीन्स आपको इससे विद इन वन मंथ, तो ये समझिए आठ जुलाई तक आपको ऑप्शन भर के अपने जो आपके डीडीओ हैं या जो आपका हेड ऑफ ऑफिस है उसमें जमा करा दीजिए।
आ रही है कि ये जो फॉर्म नंबर है
अच्छा, एक और जो जो इन्होंने एनेक्सर ए बताया है, इसमें दो ऑप्शन ऑप्शन दो दे रखी हैं, एक तो ऑप्शन ऊपर है ए करके और एक है और करके बी। तो इसमें आपको क्लैरिफाई करना चाहता हूँ, ये जो जो गवर्नमेंट सर्वेंट अभी अलाइव हैं, जीवित हैं, उन्होंने देना है ऑप्शन नंबर वन। और मान लीजिए एक हार्नेस कंडीशन की वजह से किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ की डेथ हो गई है और ये ऑप्शन उनकी फैमिली वाले भी देना चाह रहे हैं, तो उन्होंने ऊपर वाला जो ऑप्शन ए ना भर के उन्होंने देनी है ऑप्शन बी। मीन्स अगर आप पेंशनर हैं या आप सर्विस में हैं तो आपने सिर्फ ऑप्शन ए ही देंगे नेक्स्ट ए की, और बी पे आप क्रॉस कर देंगे। अगर पेंशनर हैं आप तो फिर जो ऑप्शन ए है इस पे क्रॉस कर देंगे और बी को आपको ऑप्ट करना पड़ेगा।
I think जो आपकी क्वेरी थी
तो ये आ, मैंने इसको यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश करी। फिर भी अगर आपको ये जो 10 जुलाई वाली जो ऑप्शन है इस पे अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अब तीसरा क्वेश्चन आता है कि क्या ये जितने भी कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉइज़ हैं जो पब्लिक Service कमीशन से आए हैं या फिर आ, जो सबॉर्डिनेट सिलेक्शन बोर्ड से आए हैं या batchwise आए हैं या जो पैरा टीचर हैं या जो पैट टीचर वगैरह हैं जो कॉन्ट्रैक्ट पॉलिसी में आने के आपके पास चॉइस है, आप ऑप्शन देना चाहें तो दे सकते हैं, ऑप्शन नहीं देना चाहते हैं तो ये माना जाएगा कि आप इसको ऑप्ट नहीं करना चाहते हैं।
जो वो ऑप्शन भरनी पड़ेगी हाँ देखिए।
इसके साथ साथ एक और चीज़ है कि मान लीजिए किसी की रिटायरमेंट हो गई है, सर्विस उनकी अगर मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट पीरियड को भी काउंट करके अभी रेगुलर नहीं हुए थे, कॉन्ट्रैक्ट में ही रिटायर हो गए हैं, तो उस स्थिति में उनको ऑप्शन भरने की ज़रूरत नहीं है।
और वो क्वालिफाइंग।
ये आ, मैंने कोशिश करी आपके साथ डिस्कस करने की। अगर आप नए नए जुड़े हैं तो मेरे चैनल का नाम है Hpnotification by sankhyan। इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड मैं कल वीडियो डाल चुका हूं, अगर आप डिटेल में जाना चाहते हैं उस वीडियो को जरूर देखें, लिंक मैं इसके साथ शेयर कर दूंगा। इन्हीं शब्दों के साथ keep watching Hpnotification by sankhyan। जय हिंद, जय हिमाचल। Thank you.